जै मातादी आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में दोस्तो आज हम बात करेंगे मेश राशी के बारे में आने वाले अगले दो दिन 23 और 24 मई शनिवार और रभिवार का दिन आप के लिए कैसे रहने वाले हैं दोस्तो हमारे राशी फल चंद राशी पर अधारित है यह समय जेश्ट मास के शुक्ल पक्ष का समय है और मेश राशी वालों के लिए बेहद खास और शांदार है चलिए शुरुआत करते हैं 23 तारिक शनिवार से दोस्तो तेज तारिक शनिवार को प्रति पदा तिथी रहेगी रोहिनी नक्षत्र होगा चंदरमा वरिशवराशी से गोचर करेंगे चंदरमा का ही नक्षत्र इस दिन रहने वाला है मेशराशी वालो शनिवार का दिन आप के लिए बेहद खास और भाग्यशाली है इस दिन आपको अपने कामों में बड़ी सफलता मिलने वाली है इस दिन आपको धन की प्राप्ती होगी घर परिवार से भी आपको मदद मिलने वाली है परिवार के लोग आपकी समस्याओं क को दूर करने में सहयोग करेंगे माता-पिता का अश्विर्वात प्राप्थ होगा इस दिन जमीन जादाद के दो मामलें व्शिश सफलता प्राप्त होगी पैत्रिक संपत्ती के वाद विवाद सुलिट सकते हैं घर में इस दिन नया समान आ सकता है घर में नई रेनोवेशन हो सकती है घर के जरूरी कामों को आप जरूर निप्टाएंगे इस दिन पारिवारिक जिम्मेवारियों को आप भुखूबी निप्टाने वाले हैं इसके साथ ही आपके भोतिक सुखों में भी वृत्ति होगी तमाम तरह की मनपसंद चीजे आप इस दिन प फल आपको प्राप्थ होंगे नोकरी में तरक्की के नए रास्ते निकलेंगे लोग आप से परभावित रहेंगे और यह समय आपको विशेश मान सम्मान भी प्राप्थ होगा बस इस दिन आप कुछ मामलों में अधिक भावुक भी होने वाले हैं और कुछ मेश राशी के जातक पुरानी बातों को भी सोच सकते हैं इस दिन आपको केवल आगे बढ़ने का प्रयास करना चाहिए क्योंकि समय आपके लिए बिहद शुब बना हुआ है इसलिए एक पल को भी खराब ना जाने दें दोस्तो इस दिन आपको उपाय के तोर पर सफेद रंग का इस्तमा करें दिन आपके लिए अति उत्तम साबित होगा बात करें 24 तारिक रविवार की इस दिन दित्यात हिथी रहेगी मरिग शीरशा नक्षत्र होगा दिन में चंदरमा वरिशब राशी में शाम को मिथुन राशी में प्रवेश करेंगी मंगल का नक्षत्र इस दिन रहने वाल और विशेश मान संबान की प्राप्ति होगी नोकरी में पदोंती हो सकती है रविवार को काम करने वालों को बड़ा मुनाफ़ हो सकता है इस दिन गुप्त कामों में पूजा पाठ में धर्म आध्यात में गुप्त विद्याओं में भी आपकी रूची रहेगी और भोग विल प्राइफ भी बेहत खास रहेगी एक दूसरे से मुलाकात तक हो सकती है और एक दूसरे के साथ फोन पर बात होगी ओनलाइन नए संबंद भी बन सकते हैं बहुत यच्छा समय आपके लिए बना हुआ है पढ़ाय लिखाई में बच्चों का मन लगेगा आपकी बढ़ सकती है और साम के समय में आपकी कंसेंट्रेशन खराब हो सकती है और आप अपने कामों से भटक सकते हैं लेकिन साम के समय में मोज मस्ती अधिक होने वाली है दोस्तों इस दिन आपको उपाय के तोर पर लाल रंग का इस्तमान नहीं करना चाहिए हनुमान जी की पू अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और सच्चे मन से जय मातादी जरूर लिखें